Hello friends, welcome back to my channel Tripti's kitchen. Friends, आज हम बनाने वाले हैं केक के लिए प्रीमिक्स और मैं आज आपको जो प्रीमिक्स बताने वाली हूँ उसी से हमने ये केक रेडी किया है और आप देख सकते हैं बहुत ही स्पॉन्जी बना है ये केक और बहुत ही सॉफ्ट बना है फ्रेंड्स। ये बहुत ही ईज़िली बन जाता है। मैं इसे कट करके भी बताती हूँ आपको। आप ये प्रीमिक्स एक बार बना के रख लीजिए, फिर जब मन करे तब आप बहुत आसानी से इस केक को रेडी कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम प्रीमिक्स बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक मिक्सर जार लिया है जिसमें मैंने one cup plus one fourth cup शक्कर डाला है और ये मैंने डाल दिया है यहाँ पे citric acid one fourth teaspoon. मैं सारे इंग्रेडिएंट का मेजरमेंट आपको यहाँ पे दे दूँगी फ्रेंड्स, आप देख लीजिएगा। और ये हम डाल रहे हैं यहाँ पे बेकिंग पाउडर। तो बेकिंग पाउडर हमको डालना है four teaspoon plus half teaspoon, मतलब फोर एंड हाफ टी स्पून हम बेकिंग पाउडर डालेंगे इसमें। और इसके बाद हम डालेंगे टू टी स्पून बेकिंग सोडा। ये हमने डाल दिया इसमें। इन सबको हमें अब ग्राइंड करना है। ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे हम। तो ये मैंने ग्राइंड कर लिया है इसे। अब मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। इसे में हम अपने बाकी के इंग्रेडिएंट्स भी मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ले लूँगी एक छलनी और छलनी से छान कर ही हम इसमें मैदा मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैं 300 ग्राम मैदा ले रही हूँ। 300 ग्राम मैदा है ये। दो कप मैंने अच्छे से दबा के भर के रख डाला है इसमें। मेरा जो कप है वो 250 ml का है। कुछ कप आते हैं जो 200 ml के भी होते हैं, 240 ml के भी होते हैं, तो मेरा 250 ml वाला है। तो मैंने इसमें 300 ग्राम मैदा डाल दिया है। इसे अच्छे से छान लेंगे। अब नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लावर। तो मैंने यहाँ पे हाफ कप कॉर्नफ्लावर डाला है और ये हमने डालना है हाफ कप मिल्क पाउडर। इन सबको छान लेंगे। छान कर इसमें मिक्स करेंगे ताकि कोई लम्स भी ना हो इसमें और कुछ भी इसमें कचरा हो तो वो निकल जाए। इन सबको मैं मिक्स कर लूँगी और इसे हम एक बार दोबारा छानेंगे ताकि जो हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। तो मैं थोड़ा-थोड़ा लेकर इससे छान लेती हूँ। मेरी छलनी जो है छोटी है, बहुत बड़ी नहीं है, तो मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा डालकर पूरे पाउडर को छान लूँगी।
ये प्रीमिक्स आप एक बार बनाकर रख लेंगे ना फ्रेंड्स तो आपका बहुत काम आएगा। आपको जब मन करे तब आप बना सकते हैं। इसमें कुछ भी ज़्यादा कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ दूध और ऑयल डालकर इसे घोलना है और घोलकर आप केक रेडी कर सकते हैं। आपको जो भी फ्लेवर चाहिए फ्रेंड्स वो आप इसमें एसेंस डाल सकते हैं और उस हिसाब से आप कोई भी फ्लेवर इसका बना सकते हैं। अगर आपको चॉकलेट केक चाहिए तो आप इसमें कोको पाउडर ऐड कर सकते हैं। अगर दो कप आप ये मिक्सचर ऐड करेंगे, दो कप प्रीमिक्स लेंगे तो हाफ कप आपको कोको पाउडर लेना पड़ेगा। तो ये मैं आपको केक बनाकर बताती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो कप प्रीमिक्स ले लिया है। इसमें मैंने डाला है वन फोर्थ कप ऑयल और हम इसमें डालेंगे वन कप टोटल मिल्क इसमें लगेगा। पहले मैंने हाफ कप डाल दिया है यहाँ पे, इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। एक साथ नहीं डालेंगे, दूध को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। ये मैंने हाफ कप दूध और लिया है, उसे मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें मिक्स करूँगी ताकि इसमें लम्स ना बने और बहुत ही स्मूथ इसका एक घोल रेडी हो जाए। ये मैंने पूरा दूध इसमें डाल दिया है। ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं डालूँगी वनीला एसेंस। मैं वनीला फ्लेवर बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने वनीला एसेंस डाल दिया है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस हमारा घोल जो है बिल्कुल रेडी है। और ये मैंने केक टिन भी रेडी करके रखा है। इसे मैंने ऑयल से ग्रीस किया है और बटर पेपर लगा दिया है। अब इसे हम डाल देंगे इसमें। इसे प्री हीटेड ओवन में बना सकते हैं या आप ऐसे भी बिना ओवन के भी इसे बेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। अभी तो मैं इसे ओवन में बेक कर रही हूँ। तो 180 डिग्री में 25 मिनट्स के लिए हम इसे बेक करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो केक है वो बिल्कुल रेडी हो गया है और बहुत ही सॉफ्ट बना है ये केक। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए।
आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए।